नमस्कार बच्चों, आज हम MCQ कर रहे हैं आपकी आरोह बुक Class 12 की जो है उसके Chapter 1 का। यह है आत्म परिचय एक गीत, हरिवंश राय बच्चन द्वारा लिखित कविता है। इसके MCQ करेंगे। ये दो पार्ट्स में मैंने पब्लिश किया है। आशा करता हूँ ये आपको एग्जाम में हेल्प करेंगे। कवि के संदेश को सुनकर संसार क्या-क्या प्रतिक्रियाएं करता है, क्या-क्या रिएक्ट करता है, मतलब झुक जाता है, लहराने लगता है, झूम उठता है या ये सभी बातें करता है। तो इसका सही जवाब है बच्चों, संसार ये सभी बातें करता है। प्रस्तुत कविता में कवि कैसा संदेश लिए फिरता है? समर्पण का, सांत्वना का, बलिदान का या मस्ती का? तो बच्चों, इस कविता में कवि जो है मस्ती का संदेश लिए फिरता है कि मस्त रहिए। कवि अपने जीवन में क्या लेकर घुमाता है? आस, जिसको आस है, उल्लास, आदर्श या प्यार। बच्चों, इसका सही जवाब है जो कवि है अपने जीवन में प्यार लेकर घुमाता है। कवि के अनुसार सांसों के तारों को किसने छुआ होगा? यादों ने, प्रियतमा ने, मुख ने या कवि ने? तो बच्चा, इसका सही जवाब है कवि के अनुसार जो सांसों के तारे हैं उनको प्रियतमा ने छुआ होगा। कवि किस अवस्था का उन्माद लिए फिरता है? प्रौढ़ अवस्था का, युवा अवस्था का, किशोर अवस्था का या वृद्ध अवस्था का? तो बच्चों, जो कवि है वो युवा अवस्था का उन्माद लिए फिरता है इस पोएम में। कवि अपने हृदय में किस अग्नि को जलाने की बात करता है? विरह रूपी, प्रेम रूपी या वियोग रूपी या इनमें से कोई नहीं? और इसका सही जवाब है बच्चों, कवि अपने हृदय में वियोग रूपी अग्नि को जलाने की बात करता है। प्रस्तुत कविता के अनुसार कवि किसमें मग्न रहता है? संसार में, गीत में, सुख और दुख में या मस्ती में? और बच्चों, इसमें जो कविता है, कविता में अनुसार जो कवि है वो अपने सुख और दुख में मगन रहता है। कवि कैसा संसार लिए फिरता है? दुखी संसार, स्वप्निल संस्कार, संसार, सुखी संसार या आदर्श संसार? और बच्चा, जो एक कवि है इस कविता में एक स्वप्निल संसार लिए फिरता है।
एक गीत कविता हरिवंश राय बच्चन द्वारा रचित किस गीत संग्रह से ली गई है? आरती और अंगारे से, निशा निमंत्रण से, आकुल अंतर से या मिलन यामिनी से? और इसका सही जवाब है बच्चों, जो एक गीत कविता है वो निशा निमंत्रण से ली गई है। उन्माद शब्द का क्या अर्थ है? संसार, प्रयास, जोश या मस्ती या पीड़ा? तो बच्चों, उन्माद शब्द का जो अर्थ है वो है जोश और मस्ती। प्रस्तुत कविता के अनुसार कवि किसका भार लिए फिरता है? जग जीवन का, कार्यालय का, घर बार का या आसपास का? तो बच्चों, इसका सही जवाब है प्रस्तुत कविता के अनुसार कवि जग जीवन का भार लिए फिरता है। हरिवंश राय जी द्वारा रचित काव्य संग्रह कौन कौन से हैं? ऑप्शन में है बुद्ध और नाचघर, मधुबाला, टूटी फूटी कड़ियां या ये सभी ही हरिवंश राय जी द्वारा रचित हैं। तो इसका सही जवाब है ये तीनों की तीनों भी हरिवंश राय जी के हैं, यानी कि उपरोक्त सभी। निशेष शब्द का क्या अर्थ है? बिल्कुल थोड़ा सा या समाप्त हो जाना या अधिक? तो बच्चों, इसका सही जवाब है बिल्कुल थोड़ा सा और समाप्त दोनों ही इसका अर्थ है, यानी कि ए और बी। तो ये वाला है जवाब इसका। झिंकृत शब्द का क्या अर्थ है? छूना, बजाना, झुकाना या गाना? तो बच्चों, जो झिंकृत शब्द है उसका अर्थ होता है बजाना। कवि किस सुरा का पान करता है? उमंग का, उत्साह का, स्नेह का या द्वेष का? और बच्चों, जो कवि है वो स्नेह की सुरा का पान करता है। कवि स्वयं को दुनिया का एक नया क्या मानते हैं? परवाना, रक्षक, प्रेमी या दीवाना? तो बच्चों, इस कविता में कवि अपने आप को दुनिया का एक नया दीवाना मानते हैं। कवि अपने रोदन में क्या लिए फिरता है? रास, राज, राम या राग? इसका सही जवाब है कवि अपने रोदन में राम लिए फिरता है। और ये बच्चों, ये पार्ट वन का लास्ट क्वेश्चन है MCQ का। इसके बाद पार्ट टू भी अपलोड करूंगा। तो टोटल रफली आपके पास थर्टी एट, थर्टी एट या फोर्टी MCQ question हो जाएंगे जो आपको एग्जाम में हेल्प करेंगे। प्रस्तुत कविता में कवि की वाणी कैसी है? शीतल, उग्र, कठोर या मृदुल? और इसका सही जवाब है बच्चों, प्रस्तुत कविता में कवि की वाणी शीतल है, यानी कि ठंडी है। थैंक यू बच्चों for watching this. Keep watching and sharing with your friends. Thank you for liking.